Hello friend, welcome to our channel. दोस्तों स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian army study classes में। दोस्तों आज इस क्लासेस में दोस्तों ये आपका जो है 18-19 ऐसा question है, ये 18-19 ऐसा question है दोस्तों जो आपके दिमाग को हिला देगा। इतना भी मतलब डेंजर एक question है दोस्तों कि आपको यदि बना लेते हैं तो बुझिए कि नर्सिंग असिस्टेंस आपका हो गया। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ और आपको बताता हूँ question और आंसर दोनों साथ में साथ बताते चलूँगा और आप जो है अपने आप से देखिए कि आप सही बना रहे हैं या गलत बता रहे हैं। तो चलिए देखते हैं और शुरू करते हैं। बोला है 400 नंबर question, और एक बात और बता दूं कि जो है और 400 question इसका जो पिछले Biology का 400 question देखने के लिए दोस्तों आप प्ले लिस्ट में जाइए और पूरे का पूरे आप question देख जाइए, तभी वो 400 question और प्लस ये जो है 19, ये 419 question आप देख लीजिए ताकि नर्सिंग असिस्टेंट में आपको बहुत सी हेल्प मिले और अपना ज्वाइनिंग ले लें आसानी से। देखिए पहला question पूछा है, ग्वाला दूध के बर्तन में केले का पत्ता डालता है क्योंकि केले का पत्ता जो है क्या करता है, तो यह जो है दोस्तों दूध को ताज़ा सुवास देता है, दूध को है ये ताज़ा माने रखता है, यानी कि जो है ताज़ा देखने में अच्छा लगता है दूध, इसीलिए दूध के बर्तन में हमेशा केला के पत्ता ग्वाला जो है रखता है, यानी कि अहिर। चार से एक पूछा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित कथन पर विचार करना है आपको। पहला क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि को एड्रेनालिन बनाने के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है। दूसरा बोला, आयोडीन हीनता के परिणाम स्वरूप मनुष्यों में गलगंड होना यानी कि ग्वाइटर होना है। तीसरा बोला, आयोडीन अग्नाशय द्वारा स्रावित होती है और कोलेस्ट्रॉल स्तर के नियंत्रण में सहायक होती है। तो इसमें बोला है कि दोस्तों ये तीनों चीज़ों को उपयुक्त कथनों में कौन सा सही है, तो इसमें सही कौन सा है दोस्तों, तो पहला देखिए, थायराइड ग्रंथि को एड्रिनल बनाने के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है, तो ये सही है पहला। दूसरा भी आपका सही है, लेकिन तीसरा जो है आपका सही नहीं है, तो आपका ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा, यानी कि एक और दो दोनों आपका सही है, तीसरा जो है आपका गलत है। 402 पूछा है, देखिए निम्न में से कौन सा एक रसायन रसायन सामान्य किसानों को द्वारा खरपतवार को नष्ट करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो खरपतवार को नष्ट करने के लिए कौन सा रसायन प्रयुक्त करते हैं दोस्तों, तो यहाँ two four D, two four D. तो दोस्तों एक बात यहाँ और भी बता दूं मैं इस वीडियो में कि कल से जो है आपका केमिस्ट्री स्टार्ट होने वाला है। केमिस्ट्री में जो है आपको टेक्निकल, टेक्निकल प्लस नर्सिंग, यानी कि ये दोनों बच्चे जो है यहाँ आकर के देख सकते हैं और इस वीडियो का जो है आप आनंद ले सकते हैं और इसका जो है फ़ायदा आप अपने एग्जाम में उठा सकते हैं। तो कल से आप टेक्निकल और नर्सिंग दोनों बच्चे आइए और इन चीज़ों को एंजॉय कीजिए और अपना जो है सिलेक्शन लीजिए।
चार सौ तीन पूछा है, गर्भवती महिलाओं को विशेषकर पहली तिमाही में उनके आहार में हरे पत्ते वाली सब्जियां पर्याप्त मात्रा में लेने की सलाह क्यों दी जाती है? तो दोस्तों जो गर्भवती महिलाएं होती है उसको जो है पहले सप्ताह में उनके आहार में जो है हरे पत्ते वाली सब्जियां को खाने को क्यों सलाह दिया जाता है? तो इसमें जो है ये क्लोरो क्रो फ्लोरिक अम्ल के प्रचुर स्रोत है जो डीएनए संश्लेषण के लिए आवश्यक है। यह जो है फोलिक अम्ल के प्रचुर स्रोत है, फोलिक अम्ल के प्रचुर स्रोत है जो डीएनए संश्लेषण के लिए आवश्यक है। इसलिए मैं कहा कि ये बहुत ही आपकी हार्ड जो है अठारह उन्नीस क्वेश्चन है, जिसको आप पढ़िए और अपना सिलेक्शन आसानी से लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। कच्चे आम सिकुड़ जाते हैं जब लवण जल में उनका अचार बनाया जाता है, यह परिघटना किससे संबंधित है? दोस्तों जब कच्चे आम को जब अचार बनाया जाता है तो यह जो है सिकुड़ जाता है, यह परिघटना किसके कारण होता है? तो प्रतीप्त परासरण के कारण होता है, प्रतीप्त परासरण। नेक्स्ट पूछा है कि निम्न में से मानव शरीर में पाए जाने वाले पीएच का सही वर्धमान क्रम कौन सा है? तो मानव में जो है पीएच सबसे जो है पाए जाने वाले सही वर्धमान क्रम में कौन सा है? तो देखिए पहले ज्वर रस, उसके बाद है लार, लार, उसके बाद जो है रक्त, यानी कि सबसे कम जो है ज्वर रस में पाया जाता है, उसके बाद लार में, उसके बाद जो है सबसे ज़्यादा रक्त में पाया जाता है आपका मानव शरीर में जो है पीएच। मच्छर निम्नलिखित रोगों को वाहक हो सकता है सिवाय किसके दोस्तों? तो देखिए पित्त ज्वर का जो है ये मच्छर वाहक नहीं, लेकिन डेंगू, फलेरिया और जो है काला ज्वर, काला ज्वर है, फलेरिया है और डेंगू है, ये तीनों चीज़ें जो है मच्छर के काटने से होता है, लेकिन पीत ज्वर जो है ये मच्छर के काटने से नहीं होता है, ये एक बीमारी है। चार सौ सात पूछा है किसी एक आहार फसल पर क्लोर, क्लोरीन, क्लोरीनीकृत हाइ, हाइड्रोकार्बन पीड़कनाशी का छिड़काव किया जाता है। आहार श्रृंखला का क्रम आहार फसल, मूषक, सर्प, बाज और जो है इस आहार श्रृंखला में पीड़कनाशी की अधिकतम सांद्रता निम्न में से किससे किसमें संचित होती है? तो इसमें जो है बाज में होती है, बाज। ये एक बार अपना क्वेश्चन पढ़ लीजिए फिर से। एक आहार फसल की क्लोरीनीकृत हाइड्रोकार्बन पीड़कनाशी का छिड़काव किया जाता है। आहार श्रृंखला का क्रम है आहार फसल, मूषक, सर्प, बाज। इस आहार श्रृंखला में पीड़कनाशी की अधिकतम सांद्रता जो है निम्न में से किसमें संचित है? तो सबसे जो है पीड़ा नाश करने वाला सबसे अधिक जो है बाज में ही होता है, क्योंकि ये बहुत ही स्ट्रांग बाज होता है पक्षी।
चार सौ आठ पूछा है, मृदा संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित प्रचार प्रचलित पद्धति पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित पद्धति पर विचार क्या करना है? पहला आपका दिया है सस्यावर्तन, बालू की आड़, वेदिया निर्माण, यह है वायु रोध। तो इसमें जो है एक, दो, तीन और चार ये जो है आपका विधियाँ उपयोग समझाई जा सकती है। तो ये आपका भारत में जो है मृदा संरक्षण के उपयोग में से कौन सी विधियाँ समझाई जा सकती है? तो एक, दो, तीन, चार ये जो है चारों विधियाँ आपको समझाई जा सकती है। चार सौ नौ पूछा है कि अनुवांशिक हेरफेर द्वारा प्राकृतिक पृथक्कृतों से विकसित जीवाणुओं का कौन सा जीवाणु विभेद समूह समुद्र में बिखरे तेल का निवारण करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है दोस्तों? तो आपका हो जाएगा नाइट्रोसोमोनास नाइट्रोसोमोनास। नीले हरे शैवाल की कुछ जातियां की, की कौन सी विशेष विशेषता उन्हें जैव खाद के रूप में वर्धित करने में सहायक होती है दोस्तों? तो ये देखिए, नीले हरे शैवाल में कुछ जातियों की कौन सी विशेषता उन्हें जैविक खाद के रूप में बाधित करने में सहायक होती है? तो ये फसल के पौधों को ऐसे एंजाइम पैदा करने के लिए प्रेरित करती है जो वायुमंडल नाइट्रोजन को नाइट्रो नाइट्रेटों में परिवर्तित करने में सहायक होता है। चार से ग्यारह पूछा है, कुछ वनस्पति जातियां कीटधारी होती है क्यों? तो कुछ वनस्पति जाति जो है कीटधारी क्यों होती है दोस्तों? तो वे नाइट्रोजन न्यू न्यू न्यून मृदा में उगने के लिए अनुकूलित और तथा अनुकूलित है तथा इसलिए पर्याप्त नाइट्रोजन पोषक प्राप्त करने के लिए वे कीट पर निर्भर करती है, यानी कि option B is the correct हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा है बारह कि किंग कोबरा एकमात्र ऐसा सर्प है जो अपना घोंसला बनाता है। वह अपना घोंसला क्यों बनाता है दोस्तों? तो वह अपना घोंसला इसलिए बनाता है कि यह अंडप्रजक सर्प है जो घोंसले में अंडे देता है और अंडों से बच्चे निकलने तक घोंसले की पहरेदारी करता है। ये जो है अंडा देने वाला सर्प है और घोंसले को जब तक वह निगरानी करेगा जब तक वो अंडा बच्चे में ना बदल जाए, और हमको अंदाजा है कि ये बच्चा होते ही ये खा जाता है। कोबरा, किंग कोबरा यही है जिसको गहुअन भी बोलते हैं। तेरह और पूछा है, जीवित प्राणियों के शरीर में होने वाली निम्न में से कौन सी एक प्रक्रिया पाचक प्रक्रिया है? तो ये प्रोटीन का एमिनो अम्ल में विघटन, प्रोटीन का एमिनो अम्ल में विघटन। यहाँ चौदह नंबर भी है आपका। जीवित प्राणियों में क्रमिक विकास की दृष्टि से निम्न में से कौन सा एक क्रमिक विकास का सही अनुक्रम है? तो ये जो है शार्क, शार्क के बाद जो है कच्छप, कच्छप के बाद जो है उदबिलाव।
पंद्रह नंबर देखिए क्या पूछा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हेपेटाइटिस बी एच I V या एड्स की तुलना में कई गुना अधिक संक्रमण है। हेपेटाइटिस बी यकृत कैंसर उत्पन्न कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ जो है आपको बोला है कि उपयुक्त कथनों में कौन सा कथन सही है। तो उपयुक्त कथनों में कौन सा कथन सही है, तो यहाँ आपका जो हो जाएगा सी, यानी कि ए और बी दोनों आपका सही होगा, ए और बी दोनों सही होगा। सोलह नंबर पूछा है कि मानव प्रतिरक्षा हीनता विषाणु यानी कि एच I we के संरक्षण में संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक कथन सही है। तो इसमें जो है आपका एक कथन सही हो जाएगा, स्त्री से पुरुष में संचरण की संभावना पुरुष से स्त्री में संचरण की संभावना की तुलना में दुगुनी होती है, यानी कि option A is the correct हो जाएगा। 417 देखिए क्या पूछा है, वायु में प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड के अधिकतम अत्यधिक मात्रा में मोचन के मनुष्य के शरीर में ऑक्सीजन की आपूर्ति में कमी लाने वाले अवस्था उत्पन्न हो जा हो सकती है। यह अवस्था किस कारण उत्पन्न होती है? तो यह अवस्था जो है आपकी, यह अवस्था उत्पन्न होने वाली है आपकी अंतःश्वसन में ली गई सीओ यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑक्सी, ऑक्सीजन की तुलना में हीमोग्लोबिन के प्रति कहीं अधिक बंधता है। चार सौ अठारह पूछा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इस कथन पर विचार कीजिए आप। बोला है आबादी में प्रत्येक व्यक्ति स्वाइन फ्लू के लिए समान रूप से संवेद परपोषी है। दूसरा पूछा है आपसे, स्वाइन फ्लू के प्राथमिक उपचार के प्रति प्रतिजैविक की कहीं भूमिका नहीं होती है। तीसरा पूछा है, महामारी प्रभावित क्षेत्र में स्वाइन फ्लू से स्वाइन फ्लू के भावी विस्तार को रोकथाम हेतु उस क्षेत्र के सभी सुअरों को नष्ट करना अनिवार्य है। तो इसमें आपका कौन सा कथन सही होगा, यही आपको बताना है। तो इसमें आपका कथन जो सही होगा केवल एक और दो ही सही होगा, क्योंकि आबादी में प्रत्येक व्यक्ति स्वाइन फ्लू के लिए समान रूप से संवेद परपोषी है, ये सही है। और दूसरा जो है आपका स्वाइन फ्लू के प्राथमिक उपचार के उपचार में प्रतिजैविक जो है यानी कि एंटीबायोटिक की कोई भूमिका नहीं होती है, ये आपका तीसरा गलत है, इसलिए आपका एक और दो दोनों सही है। तो दोस्तों I hope आपने ये 19 क्वेश्चन आसानी से यहाँ पढ़ा दोस्तों, और इसको एंजॉय भी किए होंगे और इसको याद कर लिए होंगे। यदि आप याद नहीं किए हैं तो इसको 100% याद कीजिए, क्योंकि आपको ये सब क्वेश्चन जो है पूछा जाने वाला है। और मैं कल से आपको बता दूं कि केमिस्ट्री का क्लासेस आपको चलेगा, केमिस्ट्री आपको पढ़ना है और आपको सिलेक्शन लेना है इस बार। तो दोस्तों चलिए आज इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।